जहीं दोस्तों जैसा कि देख रहे हो सारा हिंदुस्तान आवाज उठा रहे हैं इंडियन आर्मी को इंसाफ दिलाई है उनके फैमिली को इंसाफ दिलाई है इंडियन आर्मी के काफी जवान वीडियो बना कर इंसाफ के लिए आवाज उठा रहे हैं उनकी फैमिली इंसाफ के आवाज उठा रहे हैं, मगर पता निया आवाज यह सिस्टम तक पहुच रहे हैं या नहीं, मगर जहां तक पहुच रहे हैं, वो क्या कर रहे हैं, आपको बता रहा हूँ आपको रहे हैं, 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 आपको रहे हैं तो जिन तक पूझ रहे हैं वो मुमन काड का इस्तमाल करके अने इंडियन आर्मी के फैमिली का कुछ वैलू नहीं है यह पैसे वालो का वैलू है नशा देखा यह पैसे का नशा गुरूर का नशा कहां पर है कहां पर है यह फ्लिम इंडिस्टी के लोग कहां पर है कोई नहीं बोर रहे हैं क्रिकेटर हमारे कहां पर है कोई नहीं बोर रहे हैं जो सुबह से शाम वीडिया में बेट के डिबेट करते थे फाजीयों के नाम पे रहा है कोई नहीं है कोई यह परवा भी नहीं हम को कि आप हमारा साथ 2 या तो एक आशा करता हूँ आपके उपर कि आपको देखते थे हम क्या रे बच्पन में क्या रे फोजी का ये पिच्चर आया क्या काम किया है यार सच्चा है यारे वो क्रिकेटर को देखता था मैं जब फोजीयों के लिए क्या क्या बाते करते थे वो डिबेट में देखता हूँ मैं जो फोजीयों के लिए कैसे लड़ते हैं कहा है यारे कहा है आप लोग नजर ने आ रहे आप कोई बात ने लो प्रॉब्लम आपका भी कोई प्रॉब्लम होगा क्योंकि फ्लिम इंडस्टी है अगर आप आवाज उठाएंगे तो कल आपके खिलाप जाएंगे फ्लिम इंडस्टी वाले कोई बात ने कोई बात ने काम जरूरी होत देश से बढ़कर पहला काम होता है, सही है, मगर यह आम आदमी है ना, उसका पहला फर्ज, उसका पहला सब कुछ, यह देश है, पहला देश है, क्योंकि जब वो, वहाँ पे बेटे है ना, बॉर्डर पे, दुश्मून उसे लड़ रहे, शहिद हो रहे, तो पहला हम लोग उनका सोचते है, उनके फैमिली का सोचते है, कोई ने सोच रहे ना, मत सोचे है, वो जान दो, मत सोचे है, और कोही न कही है हमारी, जो हमारी आवाज है ना, वो शायद, शायद, हमारे सिस्टम तक नहीं पोच रहे है, तो मैं आपको सबको रिक्वेस कर रह कि हमारे महारास्ट के CM साब माननीय श्री उद्दाव ठाकरे जी जितना हो सके उन्त कि ये मेरा वीडियो पोचाई है माननीय श्रीप सारे स्टेट के जितने भी चीफ मिनिस्टर है उन्तों कि ये मेरा वीडियो पोचाई है हमारे प्राइम मिनिस्टर जी नरेंद्र मोधी जी उन्तक ये मेरा वीडियो पोचाई है कि शायद अगर ऐसा हो सकता है ना यार कि ये बड़े लोग है इन तक हमारी आवाज नहीं पहुच पारी होगी तो जितना हो सके मैंने आज तक कभी ने बोलाई कि मेरा वीडियो शेयर करिये ज्यादा से ज्यादा मगर ये का ये जैसी हालत हुई है हमारा आम आदमी का कोई नहीं सुन रहा है इसके वज़े से वरोज इतना हो सके वीडियो इन तक पोचाई है कि हमारे इंडियन आर्मी को इंसाफ दिलाए और जल से जल ये एकता कपुर का जो घमंड है जल से जल इसके उपर कारवाई करके इसको अरिस्ट करिये है क्योंकि अगर मुझे ऐसा लग रहा है अगर अभी तक अपनी आवाज इन तक पोच जाती इन तक पोच जाती तो अभी तक इंडियन आर्मी को उनके फैमिली को इंसाफ मिल गया होता मिल गया होता इनसाफ मगर अपनी आवाज नहीं पोच रहे है वहां तक तो यह गलती हम लोगों किये जो वहां तक अपनी आवाज नहीं पोच रहे है तो आप जितना हो सके यह हमारे आवाज उन तक पोचाईए क्योंकि जब तक उनको पता नहीं चलेगा कि एक्चुली हुआ क्या है तब तक तो कुछ नहीं होने वाला ना हमारी आवाज उट रही है या नहीं उनको पता ही नहीं अभी तक ना तो सारे जितने भी पॉलिटिकल पार्टिया है जितना हो सके उन तक यह मैसेज पोचाईए मेरा कि अभी यह देश को आपकी जरुवत है ऐसे लोग है जो हमारे हिंदूस्तान की बदनामी कर रहे हैं तो जितना हो सके आप यह वीडियो उन तक पोचाईए और हमारे महाराष्ट के माननीय श्री उद्दव ठकरे जी उन तक भी यह मेरा जितना हो सके उनको टैग करिए और उनसे इंसाफ का थोड़ा मुझे आशा है कि मिल सकता है क्योंकि वो हमारे रुदाई समराठ आंके रोंके खड़े जाते हैं जब उनका आवाज नाम लेते तो कसम से माननीय बाड़ा साइब ठकरे जी अखिल में उनके खूने हो तो एक आस है उनके उपर कि यार वहां से इंसाफ मिलेगा तो जितना हो सके आप वहां तक भी मेरा वीडियो पोचाईए और खूने वो एक चुचुंदर कोई आई है लड़की हो जो ग्यारेंटी मांग रही है कि क्या ग्यारेंटी है कि मिलिटरी वालों की विविया ऐसा नहीं करती जब वो सरत पे जाते तेरे बापने ग्यारेंटी दी थी क्या पूछ ले डियने टेस करके ग्यारेंटी है तेरे बाप के उपर ऐसे तो साले है कुछ गद्दार साले इनको गिंता भी ने हो है समझा इनको गिंता भी ने ऐसे चुचंदर को तो भगवा ऐसे गांडों को आप जितना हो सके यहां तक अपना मेसेज पोचा ही है इनकी तो बजा के रहेंगे जो जो हमारे देश के किलाब बात करेगा यह कचरा साफ शुरूवात हो गई है हां तो इनकी कनफर्म वा जाएंगे और जितने भी लोग यह मेरे मोईम में मेरे साथ में खड़े हो गए धन्यवाद यह आपके वज़े से आज इंडिया आर्मी के जवानों को पावर आता है कि उनके साथ हम खड़े हैं तो ऐसे ही उनका साथ दे दिजे धन्यवाद जैहिन और ऐसे आंडू आंडू लोगों क्यों पर ध्यान मत दो जाटू लोग है हो समझा फेम के लिए अपनी माच उदार बगव इन लोग को मादर चो दोगो